हमारी त्वचा खुद को मॉइस्चराइज रखने के लिए जो ऑयल प्रोड्यूस करती है, जिसको सीबम कहा जाता है, वो एक वेजिटेबल ऑयल जो कि काफ़ी वर्सेटाइल है, काफ़ी मल्टीपर्पज़ है, इसको बहुत रिजेंबल करती है and that is castor oil. बहुत ही थिक ऑयल होता है, लेकिन इसके बेनिफिट्स के बारे में अगर आप जानेंगे तो हैरान रह जाएंगे। बहुत से industrial, medicinal and pharmaceutical uses होने की वजह से ये बहुत सारी इंडस्ट्रीज में यूज़ किया जाता है, specially the skin care industry. जी हाँ, आपके बहुत सारे मेकअप का बेस castor oil ही होता है, जो कि कैस्टर बीन से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। ये बहुत ही सेफ होता है और आपकी बॉडी के लिए जो बेनिफिट्स रखता है, बहुत सारी वीडियो बनानी पड़ेंगी आपको समझाने के लिए कि ये कितना पावरफुल है। लेकिन आज मैं आपको बता रही हूँ कि कैसे आप इसका इस्तेमाल अपने बालों को लंबा करने के लिए, घना करने के लिए, अपनी स्कैल्प को हेल्दी बनाने के लिए और एक ओवरऑल हेल्थ आपके बालों को देने के लिए कर सकते हैं। तो अगर आपको किसी भी प्रकार से हेयर फेल्टिंग नहीं होती है, यानी कि तेल लगाने के पश्चात बाल घोंसला नहीं हो जाते हैं, तो आइए जानते हैं ये बहुत ही इनएक्सपेंसिव, बहुत ही कारगर और बहुत ही पावरफुल रेमेडियल एक्शन। नमस्कार और दिल से स्वागत करती हूँ अपने पूरे परिवार का उनके अपने चैनल Preity prerna पर, जहां पर आज आप जानने वाले हैं कि किस प्रकार से castor oil यानी कि अरंडी के तेल का इस्तेमाल करके आप अपने बालों को लंबा, घना, हेल्दी, स्कैल्प की किसी भी परेशानी को बिल्कुल बाय बाय बोलने वाले हैं और आपके बाल जो होने वाले हैं, you are going to fall in love with me and your hair दोनों से। तो प्लीज़ ध्यान से समझिए, मैं एक नहीं बल्कि पांच तरीके बताने वाली हूँ। आप जिसके लिए कंफर्टेबल हैं आप उसको फॉलो कर सकते हैं, लेकिन be regular. This is the only key to achieving great hair for yourself. देखिए, तालाब बनाने के लिए एक पतली सी धार बहुत होती है, एक एक बाल्टी पानी हम you know हफ्ते भर डालेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पर वो पतली सी धार क्योंकि कंसिस्टेंट है इसीलिए आप अचीव कर पाएंगे। तो प्लीज़ बी रेगुलर, कोई केमिकल प्रोडक्ट साथ में इस्तेमाल मत कीजिए, किसी भी अगड़म चगड़म प्रोडक्ट्स मत यूज़ कीजिए, स्प्रेज मत यूज़ कीजिए, गलत शैम्पूज मत इस्तेमाल कीजिए, गलत एक्सेसरीज मत यूज़ कीजिए, हार्ड वाटर से पानी को बचाइए। अगर ये सारी चीज़ें आप कर लेते हैं अलॉन्ग साइड द रेमेडी जो मैं बताने वाली हूँ, फोटो क्लिक करके रख लीजिए and you will be amazed कि आपने क्या कमाल कर दिया है। रेडी एवरीबॉडी? तो सबसे पहला तरीका जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये उन लोगों के लिए है जो कुछ नहीं कर सकते। हम बस दो चीज़ें मिला के और नॉर्मल ऑयल की तरह लगा लेंगे, तो आप बता दो, बस यही वो रेमेडी है। इसके लिए आपको इक्वल पार्ट्स में लेना है castor oil यानी कि अरंडी का तेल और कोई भी कैरियर ऑयल। अब कैरियर ऑयल क्या होता है प्रेरणा, बहुत सारी वीडियोस में बोलते हो। देखिए, कैरियर ऑयल होता है बहुत ही लाइट ऑयल। अब लाइट ऑयल क्या होता है? लाइट ऑयल जिसको आप डायरेक्टली अपने बालों में लगा सकते हैं। लाइट ऑयल इन शॉर्ट कहा जाए तो सीड्स या फ्रूट बेस्ड ऑयल।
देखिए कोकोनट अपने पेड़ का फ्रूट है, तो फ्रूट से आपने ऑयल एक्सट्रैक्ट किया है, तो फ्री फ्रूट बेस्ड ऑयल जो होते हैं काफ़ी लाइट होते हैं, तो डायरेक्टली अप्लाई किए जा सकते हैं और उनमें आप इन्फ्यूजन्स कर सकते हो आसानी से। तो castor oil being very thick, उनके साथ मिलके थोड़ा सा लूजन अप हो जाता है और अप्लाई करने में थोड़ी आसानी होती है। अगर आप थोड़ा सा एफर्ट और कर सको, भाई मैं बता रही हूँ, करोगे तो अच्छी बात है, नहीं करोगे तो भी बहुत अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको आप डबल बॉयलर मेथड यानी कि गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए रख दीजिए और फिर अप्लाई कीजिए, हल्का सा गुनगुना हो जाएगा एंड बहुत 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 मैनेजेबल हो जाएगा। Castor Oil जो थिक होता है हल्का सा पतला हो जाएगा और बहुत अच्छे से आप एप्लीकेशन कर पाएंगे। जस्ट अ सजेशन, बाकी आपकी मर्जी है। इस ऑयल को अच्छे से मिक्स करके आप अपने बालों में सिंपल डिपॉजिट करके बालों को घुमा लीजिए, आपकी ग्रोथ निश्चित है। रेगुलर पॉइंट आपको याद रखना है। अगर आप अच्छे से इसको अपने बालों में डिपॉजिट करके हल्का हल्का मसाज कर सकते हैं, नेल्स से नहीं, just tip of your hand fingers, इनसे मसाज कीजिए, और भी बढ़िया बात है। थोड़ा सा एफर्ट और कर सकते हैं तो अपनी लेंथ्स पर भी प्रॉपरली लगाइए और बालों को घुमाकर बांध दीजिए। थोड़ा सा वेट और कर सकते हैं तो शार्क कैप पहन लीजिए, तो वो जो हीट प्रोड्यूस होगी आपके you know, अ, स्कैल्प में, यकीन मानिए आप हेयर स्पा भूल जाएंगे, क्योंकि एग्जैक्टली सेम रिजल्ट्स आपको मिलने वाले हैं। आपने प्रॉपरली ऑयलिंग करी है, कवर करके रखा है, आप कॉन्शियस यू नो थॉटफुली आपने एफर्ट किया है और अच्छे से हेड वॉश किया है, मतलब ऐसे ऐसे बालों को किया नहीं, प्रॉपरली वॉश किया है, coolly and calmly, and you will see great results within few applications. आपको दिखेगा कि आपके बाल मैनेजेबल हो रहे हैं, बहुत जल्दी से टूट नहीं रहे हैं, जो हेयर ब्रेकेज हो जाती है हमें वो नहीं हो रही है और बाल बहुत हेल्दी वे में Grow कर रहे हैं। रेमेडियल एक्शन नंबर टू उन लोगों के लिए है जिन्होंने प्याज का रस अपने बालों के लिए ट्राई कर रखा है, पैच टेस्ट लेने के लिए कंफर्टेबल हैं, बालों को जल्दी बढ़ाना चाहते हैं, चाहते हैं कि बालों में किसी भी प्रकार का जो फंगल इन्फेक्शन है वो गायब हो जाए, जुएं हटाना चाहते हैं, ये सभी लोग इसको फॉलो कर सकते हैं और hair growth बहुत अच्छे से पा सकते हैं। इसके लिए आपको लेना है प्याज का रस, अच्छे से कस लीजिए, निचोड़ लीजिए जैसे आप कंफर्टेबल हैं, ग्राइंड कर भी कर सकते हैं और इक्वल पार्ट castor Oil में आप डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अपनी फिंगर टिप्स पे लेकर सिर्फ आपकी, अ, जो रूट्स हैं वहां अप्लाई करेंगे। लेंथ पर ये मिश्रण अप्लाई नहीं किया जाता है। लेंथ पर अगर आप करना चाहते हैं तो प्लेन castor Oil लगा लीजिए, हल्का सा गुनगुना करके, ताकि वो मैनेजेबल हो जाए, और हल्का हल्का टच कर सकते हैं। दैट्स इट. आप शावर कैप लगा भी सकते हैं, अदरवाइज नहीं भी लगाएंगे तो भी चलेगा, बहुत पावरफुल ये रेमेडी है। इसके बाद मैक्सिमम 45 मिनट्स के बाद आप अपने बालों को वॉश कर लेंगे नॉर्मल शैम्पू से। Hopefully S L S, paraben, silicone इन सबसे फ्री होना चाहिए। Sulphates, S L S that is, ये परेशानी नहीं है, बस इंग्रेडिएंट लिस्ट में ये नीचे होना चाहिए तो आप यूज कर सकते हैं, absolutely no problem. Quantity is the problem actually.
तो ये अच्छे शैम्पू का चयन करते हुए आप बालों को वॉश कर लीजिए। विद इन फ्यू एप्लीकेशंस आपको दिखेगा आपके बालों में ग्रोथ हो रही है, बेबी हेयर दिख रहे हैं, आपके बालों में दिख रहा है हल्का हल्का फ्रिज आ रहा है, and that's fine. Remedial action number three के तहत आपको ऐड करना है castor oil and equal part of a decoction. अब कौन सा डिकॉक्शन? आपको एक कप पानी में अप्रॉक्सीमेटली आधा चम्मच कलौंजी के बीज और आधा चम्मच मेथी दाना लेना है। इसे अच्छे से बॉईल करना है जब तक कि ये हाफ अ कप ना रह जाए। अब और भी खिटा सकते हैं, हमें बिल्कुल कॉन्सेंट्रेटेड चाहिए। छान कर ले लीजिए और castor oil में डाल दीजिए, equal part of castor oil. दोनों को अच्छे से मिक्स कीजिए और इसी डिकॉक्शन को आप कॉटन की मदद से, हाथ की मदद से, जैसे आप कंफर्टेबल हैं, अपनी पूरी पूरी, अ, स्कैल्प पर लगाइए। लेंथ पर कंफर्टेबल हैं, ज़्यादा क्वांटिटी बनाई है तो लेंथ पर लगाएं, अदरवाइज लेंथ पर आप हर बार सिंपल castor oil को हल्का ल्यूकवार्म करके लगा सकते हैं। That is also very moisturising for your shaft, वो इजीली ब्रेक नहीं होते हैं। ये करने के पश्चात आप अपने बालों को शावर कैप से ढक दीजिए ताकि वो हीट एंड मॉइस्चर से बहुत अच्छे से यू नो, अ, कंडीशन हो जाए और उसके बाद आप हेड वॉश कर लें। ये बहुत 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 कारगर तरीका है आपका हेयर फॉल इमीडिएटली रोकने के लिए और आपके बालों को बहुत अच्छी लेंथ देने के लिए। तो अगर आप लेंथ चाहते हैं, डेंसिटी इंप्रूव करना चाहते हैं, चाहते हैं कि बाल नरिश्ड रहें, तो ये तरीका आप अपने लिए डेफिनेटली फॉलो कर सकते हैं। रेमेडियल एक्शन नंबर फोर के तहत आप अपने हेयर सीरम में castor oil की फ्यू ड्रॉप्स ऐड कर सकते हैं एवरी सिंगल टाइम। आप जब भी हेयर सीरम का एप्लीकेशन अपने बालों के लिए कर रहे हैं, आप थोड़ा सा पार्ट, अ, ले लीजिए, इसमें हल्का सा castor oil मिलाकर और फिर इस हेयर सीरम को अपने स्कैल्प पर लगाइए। आप देखेंगे visible changes in your hair fall जो कि रिड्यूस हो रहा है, विजिबल चेंजेस आपकी हेयर लेंथ जो कि बढ़ रही है, डेंसिटी इंप्रूव हो रही है, बेबी हेयर दिख रहे हैं और आपको बहुत गजब के रिजल्ट्स मिल सकते हैं। When I say hair serums, I don't mean hair conditioners, जो लीव इन कंडीशनर्स होते हैं वो नहीं, जो हेयर सीरम आप लगा के हेड वॉश करते हैं उन हेयर सीरम्स में मैंने बहुत सारे DIY hair serum आपके साथ शेयर किए हैं, आप इनको भी प्रिपेयर कर सकते हैं और इनमें ही एडिशन कर सकते हैं, absolutely no problem. Visible changes आपका वेट कर रहे हैं पोस्ट फ्यू एप्लीकेशंस इटसेल्फ और आपको दिखेगा कि castor oil किस प्रकार से बहुत ही सिंपल एंड जेंटल इंग्रेडिएंट्स के साथ मिलके आपको गजब की hair growth दे रहे हैं, आपके बालों को हेल्थ दे रहे हैं और बहुत सारी मैनेजेबिलिटी आपकी हो रही है। Last but definitely not the least, क्योंकि castor oil बहुत वर्सेटाइल है और बहुत तरीकों से इस्तेमाल किया जा सकता है, पर इस वीडियो के लिए हम इसको लास्ट, uh, पॉइंट रखते हैं एंड दैट इज विद मांड का पानी। जी हाँ, राइस वाटर। वाइट राइस को अच्छे से कुक कर लीजिए आफ्टर वॉशिंग ऑब्वियसली।
और कुक करने के पश्चात जो लास्ट में थोड़ा सा पानी रह जाता है, आप थोड़ा सा ज़्यादा रखिए कुक करते हुए, इस पानी में एग्जैक्टली इक्वल अमाउंट का आप castor oil मिक्स कीजिए और इसका एप्लीकेशन आप अपने बालों में कीजिए। आप कोई भी कंडीशनर भूल जाएंगे अगर आप शैम्पू करने से पहले इस डिकॉक्शन को यूज़ कर लेते हैं अपने बालों में, अपने पूरे स्कैल्प पर, अपनी लेंथ पर। यकीन मानिए आप हैरान रह जाएंगे कि आपके बालों को कंडीशनिंग की आवश्यकता नहीं है। मात्र ये एप्लीकेशन आपके बालों को कंडीशन कर रहा है, ग्लॉस दे रहा है, शाइनियर बना रहा है और बहुत सारी हेल्थ दे रहा है। So you really need to understand that this is one of its kind remedial action जो कि आप अपने लिए फॉलो कर सकते हैं। And also you can keep it for overnight also. जी हाँ, हेड वॉश तो करना ही करना है, लेकिन आप इसको ज़्यादा समय के लिए भी रख सकते हैं। That's the point.
अगर आपको बहुत सिवियर हेयर ब्रेकेज होता है तो castor oil से बढ़िया सोल्यूशन कोई हो ही नहीं सकता। अगर आपको स्प्लिट एंड्स हैं, अगर आपके बाल बहुत डल लगते हैं, तो एक बहुत ही सिंपल सा तरीका मैं आपको यहाँ डेमॉन्स्ट्रेट कर रही हूँ जिसको आप अपने लिए फॉलो कर सकते हैं और स्प्लिट एंड्स, डलनेस या किसी भी प्रकार के हेयर ड्राइनेस को बाय बाय बोल सकते हैं। यहाँ पर मैंने अपने बालों को आराम से पहले कोम किया है, सॉर्ट किया है ताकि कोई भी टैंगलमेंट ना रहे और एप्लीकेशन में कोई परेशानी ना हो। इसके बाद आप अपने हेयर शाफ्ट्स पर अच्छे से कोम करेंगे, अलग से सेक्शन लेकर, और उसके बाद आप इस पर ऑयल लगाएंगे। अगर आप ऐसा दो से तीन शाफ्ट्स के साथ कर लेते हैं, फिर सभी को कंबाइन करके एक साथ ऑयलिंग कर सकते हैं और कोम्बिंग कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि एक एक हेयर स्ट्रैंड बिल्कुल शाइनियर हो चुका है, बहुत ही हेल्दी दिख रहा है, मॉइस्चराइज्ड हो चुका है और बहुत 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 ज़्यादा हेल्थ एग्जिबिट कर रहा है।
So my wonderful people, I really hope आप अपना बहुत सारा ख्याल रखेंगे, जो भी रेमेडियल एक्शन बताए हैं इसके बारे में चिंतन करेंगे, समझेंगे और बहुत थॉटफुली इसको अपने लिए फॉलो करेंगे। जैसे ही आपको रिजल्ट्स मिले या आप अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना चाहें तो वापस आकर इस वीडियो पर अवश्य लिखिएगा। मैं और मेरा परिवार हमेशा तत्पर हैं आपकी कमेंट्स को रीड करने के लिए और अप्रिशिएट करने के लिए। Till then take really good care of yourself और हमेशा याद रखिए, you are enough and amazing. Lots of love.